तो अगर आप Amazon India पर सेल करते हैं या सेल करने का मन बना रहे हैं तो थोड़ा सा संभल जाएं। पिछले दो दिनों में Amazon ने इंडियन एल्गोरिथम में ऐसा चेंज किया है कि Amazon अब इंडिया में शायद Ecommerce सही तरीके से करने के मूड में नहीं है, या कुछ वो ऐसा प्लान कर रहा है जो Amazon sellers को पता नहीं चल पा रहा है। कहीं ना कहीं Amazon sellers के लिए ये बहुत बड़ा झटका भी हो सकता है, क्योंकि Amazon India ने पहले ही मैं एक वीडियो बना के आपको बता चुका हूं कि एक नया अपडेट लॉन्च किया है जिसमें उन्होंने कहा था कि अब हम जो प्रोडक्ट्स हैं अपने उनको रीजन बाय रीजन दिखाएंगे। मीन सेलर्स जिस रीजन से सेल करते हैं हम उनके प्रोडक्ट्स उसी रीजन में दिखाएंगे, और किन कैटेगरीज में ये अपडेट अप्लाई होता है वो ऑलरेडी मैं बता चुका हूं। बट कल से हुआ क्या कि Amazon ने इसको और ज़्यादा स्ट्रिक्ट कर दिया और अब ये कर दिया है कि आप जिस स्टेट से सेल करते हैं आपके प्रोडक्ट की विजिबिलिटी सिर्फ और सिर्फ उसी स्टेट में रख दी जा रही है, जिससे आप लोगों की जो सेल्स है वो बहुत ज़्यादा डाउन हो जा रही है। क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आते हैं कि हमारी सेल अचानक से डाउन हो रही है। उसके पीछे का रीजन यही है क्योंकि देखिए Amazon ने इतना तिकड़म लगाया है कि एक नॉर्मल सेलर इसको समझ भी नहीं सकता है। मैं एक सिंपल वर्ड में अगर आपको बताऊं तो आप जिस स्टेट में सेल करते हैं वहां पे अगर आप किसी भी कीवर्ड को लिखेंगे, वो कीवर्ड जिस पे आपके प्रोडक्ट रैंक करते हैं या सर्च में कहीं ना कहीं आते हैं, तो आप देखेंगे जैसे ही आपने पिन कोड चेंज किया उसके बाद वो प्रोडक्ट आपका सर्च में आएगा नहीं, अगर वो जो पिन कोड आपने चेंज किया है वो आपके स्टेट के बाहर का है। लाइक अगर आप यूपी से सेल करते हैं और आप गुड़गांव या दिल्ली का ही पिन कोड डालें, महाराष्ट्र या मुंबई बेंगलुरु कहीं का पिन कोड आप डालें, तो आपका जो प्रोडक्ट है वो सर्च में नहीं आएगा, और आएगा भी तो कुछ दो चार प्रोडक्ट ही सर्च में आएंगे, बाकी सारे प्रोडक्ट नहीं आएंगे। और अगर आप वहां पे अपना ब्रांड नेम लिख के सर्च करेंगे तो आप ये पाएंगे कि जब आप जिस स्टेट से सेल कर रहे हैं उस स्टेट का पिन कोड इंसर्ट करेंगे तो आपके प्रोडक्ट्स दिखाए जाएंगे, लमसम आपके सारे प्रोडक्ट आपके ब्रांड नेम लिखने के बाद दिखाए जाएंगे। लेकिन जैसे ही आप पिन कोड उन स्टेट्स का डालेंगे जहां से आप सेल नहीं करते हैं तो वहां पे आप ये देखेंगे कुछ दो चार दस पंद्रह बीस प्रोडक्ट आपके शायद दिखाई दे जाएं, अदरवाइज आपके प्रोडक्ट्स नहीं दिखाए जाएंगे। वहां पे एक ऑप्शन आपको दिखाया जाएगा, showing products with fastest delivery speed, view all products if you are willing to wait. But actually है क्या कि इसमें अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके बहुत सारे प्रोडक्ट अगर आप fba से सेल करते हैं तो फास्ट डिलीवरी दे रहे होंगे, बट फिर भी उनको Amazon दूसरे स्टेट में नहीं दिखा रहा है। पिछले दो दिनों से लगातार बहुत सारे प्रोडक्ट को Amazon की एल्गोरिथम कैप्चर करती जा रही है और उनको इसी तरीके से उनकी विजिबिलिटी को हैम्पर कर रही है या कहीं ना कहीं विजिबिलिटी को हाइड करती जा रही है। तो इसका मतलब ये निकला कि फिलहाल जब तक कुछ अगला अपडेट नहीं आता या Amazon आगे फर्दर एक्शन नहीं लेता है, तब तक आप जिस स्टेट से सेल कर रहे हैं आपके सारे प्रोडक्ट सिर्फ और सिर्फ उसी स्टेट में रैंक करेंगे और वो सर्च में आएंगे। जैसे ही आप उस स्टेट के अलावा किसी स्टेट का पिन कोड इंसर्ट करेंगे और किसी भी सर्चिंग कीवर्ड पे आप अपने प्रोडक्ट को सर्च करेंगे तो आप ये पाएंगे आपके मोस्ट ऑफ द प्रोडक्ट, सारे तो नहीं, most of the product search से गायब हैं, वो सर्च में नहीं आ रहे, इसीलिए आपकी सेल नहीं हो रही है। और अगर आप अपना ब्रांड नेम लिख के ही सर्च करेंगे तो आप ये पाएंगे कि दूसरे स्टेट का पिन कोड इंसर्ट करते ही कुछ ही प्रोडक्ट आपके आ रहे हैं, बाकी सारे के सारे वेटिंग लाइन में जा रहे हैं। If you are willing to wait पे क्लिक करने पे आपका प्रोडक्ट दिखाया जा रहा है। ये बहुत बड़ी बैड न्यूज है अनटिल Amazon इस अपडेट में कोई चेंज करता, क्योंकि ये पिछले साल भी वो कर चुका है और एक महीने में ही इस अपडेट को रोल बैक कर लिया था। साल 2020 में भी Amazon ने इस अपडेट को इंप्लीमेंट किया था और 15 दिन में ही रोल बैक कर लिया था। अब देखना यह है कि इस बार Amazon क्या करने वाला है। Amazon sellers को थोड़ा मुश्किल में डाल सकते हैं अगर वो सही तरीके से प्लान नहीं कर रहे या ज़्यादा इन्वेस्टमेंट उनके पास नहीं है, तो शायद अब उनको business ग्रो करने में दिक्कत आएगी, क्योंकि अब Amazon India में एक तरीके से Ecommerce नहीं रह गया, क्योंकि अब आपका जो स्टोर फ्रंट है वो सिर्फ और सिर्फ उस स्टेट की एक लोकल शॉप या कहें उस स्टेट की एक शॉप रह गई है जिसकी विजिबिलिटी सिर्फ उसी स्टेट तक है। अब ऑनलाइन जैसा Ecommerce का मतलब होता है PAN India विजिबिलिटी मिलना, फिलहाल अभी वो Amazon में मुश्किल हो रहा है और Amazon अपने सेलर्स को PAN India विजिबिलिटी नहीं दे रहा है जब तक कि वो पूरे पूरे एट, आठ जीएसटी या एट क्लस्टर्स में अपने आप को इनरोल नहीं कर रहे हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.